दोस्तों ewaste यानी कि electronic waste एक ऐसा विषय है जिस पर आज भी हमारा फोकस उतना ज़्यादा नहीं है जितना इम्पोर्टेंस ewaste को हमें देना चाहिए उतना हमारे देश में, और सिर्फ हमारे देश में नहीं, दुनिया के अलग-अलग देशों में भी इसको इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं दिया जा रहा है। हाल ही में नोकिया ने एक रिपोर्ट निकाला है, इसका नाम है मोबाइल ब्रॉडबैंड इंडेक्स रिपोर्ट 2022। और इस रिपोर्ट में नोकिया का कहना यह है कि आज से 5 साल पहले जितने स्मार्टफोन यूजर्स थे उनकी क्वांटिटी डबल हो चुकी है। आज हमारे देश में 765 मिलियन लोग ऐसे हैं जो स्मार्टफोन का इस्तेमाल कर रहे हैं। क्या आपने कभी ये सोचा है कि आप जो एक नया फ़ोन लेते हैं और पुराना फ़ोन बेच देते हैं तो उस पुराने फ़ोन का क्या होता है? फिर आज देखिए इलेक्ट्रिसिटी हर जगह पर अवेलेबल है, तो हमारे गैजेट्स भी उतने ज़्यादा बढ़ चुके हैं। टेलीफोन ले लीजिए आप, आपके प्रिंटर्स हैं, आपकी जो लाइटिंग सिस्टम है, इसके अलावा कितने सारे हमारे गैजेट्स, पुराने कंप्यूटर्स और छोटी बड़ी कितनी सारी चीज़ें, रिस्ट वॉच अब डिजिटल आ चुकी हैं, and there are so many things. और इतना ही नहीं, सोलार पावर प्लांट, उनमें भी इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल होता है, विंड फार्म में भी इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल होता है, और आने वाले समय में तो हम बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स को भी देखने वाले हैं। तो पुराने जो व्हीकल्स होंगे या फिर जो अभी जो गैजेट्स अभी तक हमने यूज़ किए हैं, क्या उनका प्रॉपर रिसाइकलिंग हमारे देश में हो रहा है? The answer is no, ना के बराबर electronic waste management कंपनी हमारे देश में है। और अगर हम कुछ और रिपोर्ट्स के ऊपर नज़र डालें, जैसे कि international renewable energy agency IRENA का कहना यह है कि 2030 तक सोलार कैपेसिटी जो हमारे देश में इंस्टॉल्ड होगी उसमें से जो टोटल waste जनरेट होगा that will be 325 kilo tons. JMK research and analytics कहता है the market for battery recycling will be around 23 gigawatt hours by 2030। तो बैटरी रिसाइकलिंग जो है वो एक ऐसा क्षेत्र है जिसमें बहुत सारी जॉब्स जनरेट हो सकती हैं, बहुत सारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ यहाँ पर जनरेट हो सकती हैं। इसी के साथ CEEW यानी कि council on energy environment and water का कहना यह है कि 2070 तक भारत जो नेट जीरो टारगेट अचीव करने वाला है, इसके लिए हमें चाहिए 5630 gigawatt of solar power and 1792 gigawatt of wind power. तो आप देखिए कि इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल जो है वो हमारे देश में बढ़ता ही जाने वाला है, राइट। ये नेट ज़ीरो टारगेट अचीव करने के लिए भी हम बहुत सारे नए नए गैजेट्स का इस्तेमाल करेंगे। और आपने ये भी देखा होगा कि आजकल बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं कि अगर हम उनसे नया फ़ोन खरीदते हैं, एक्सपेंसिव फ़ोन खरीदते हैं, तो वो हमें मोबाइल चार्जर नहीं देते, वो हमें हेडफोन्स प्रोवाइड नहीं करते, क्योंकि वो ये कहते हैं कि ये सारी चीज़ें जो हैं वो आप पुराने फ़ोन से भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि नए चीज़ों को पैदा करना और ewaste करना जो है ये हमारे लिए एक बहुत ही बड़ा प्रॉब्लम हो चुका है। तो ewaste एक बहुत ही सीरियस इश्यू है और आज हम Electronic waste management के साथ जुड़े हुए छः स्टेप्स डिस्कस करने वाले हैं। अगर हम इन छः स्टेप्स को फॉलो करें तो ewaste को हम प्रॉपरली मैनेज कर सकते हैं। स्टेप नंबर वन यह है कि अभी जो electronic waste management के साथ जुड़े हुए रूल्स हैं उनको रिवाइज करने की आवश्यकता है। सबसे पहले तो हमें क्लीन एनर्जी कंपोनेंट्स जो हैं उसको इसके अंदर ऐड करने की ज़रूरत है, यानी कि जो सोलार और विंड के लिए जो इस्तेमाल होता है, रिन्यूएबल एनर्जी के लिए जो कंपोनेंट्स यूज़ होते हैं उनको भी हमें electronic waste management रूल्स के तहत लाने की ज़रूरत है। इसी के साथ एक एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी को ऐड करने की आवश्यकता है। What is extended producer responsibility? इसका मतलब ये होता है कि एक प्रोड्यूसर है, मान लीजिए कि आपने एक इलेक्ट्रॉनिक गैजेट क्रिएट किया। अब इलेक्ट्रॉनिक गैजेट जो है तो इसका डिस्ट्रीब्यूटर कोई है, उसका प्रोड्यूसर कोई है, अलग-अलग एक्सेसरीज को या फिर अलग-अलग चीज़ों को असेंबल किया जाता है। तो ये जितने भी वैल्यू चेन में अलग-अलग प्लेयर्स हैं तो उनकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि जो भी प्रोडक्ट्स उनके हैं तो वो प्रोडक्ट्स वो वापस मार्केट में से waste प्रोडक्ट जो है उनको वापस कलेक्ट करें और इनको रिसाइकल करें। और इसको लेकर सरकार जो है वो कुछ एनुअल टारगेट्स भी रख सकती है कि आपको इतनी क्वांटिटी में waste आइटम को कलेक्ट करना है और उसमें से इतने परसेंटेज चीज़ों को आपको रिसाइकल करना है। तो मैन्युफैक्चरर्स, असेंबलर्स, इंपोर्टर्स, डिस्ट्रीब्यूटर्स सभी को इस नए रूल में लाने की ज़रूरत है ताकि सिर्फ कस्टमर के ऊपर नहीं, जिन्होंने चीज़ें प्रोड्यूस की हैं वो भी चीज़ों को रिसाइकल करने लगे। स्टेप नंबर टू, हमारे देश में खुलेआम चीज़ों को डंप किया जाता है और चीज़ों को जलाया जाता है। कहीं ना कहीं लोग ये मानते हैं कि अगर आप चीज़ों को जला देते हैं तो वो सारी चीज़ें जो हैं वो रिसाइकल हो जाती है। ऐसा नहीं है। हमारे देश में लैंड फिलिंग, आपने देखा होगा कि बड़े-बड़े शहरों में बड़े-बड़े कचरे के ढेर हैं और ये जो कचरे के ढेर हैं उसमें हर प्रकार का कचरा जो है वो ऐसे ही डंप किया जाता है और इसको सबसे चीपेस्ट और सबसे कॉमन प्रैक्टिस के तौर पर हमारे देश में प्रैक्टिस किया जाता है। लेकिन क्या किसी ने ये कभी सोचा कि ये जो बड़े-बड़े कचरे के ढेर हैं और ख़ास करके जो टेक्नोलॉजिकल प्रोडक्ट्स हैं और इसमें क्लीन एनर्जी प्रोडक्ट्स भी आ गए, तो इसमें बहुत सारे मेटल्स और नॉन मेटल्स का इस्तेमाल होता है और ये मेटल्स और नॉन मेटल्स की अलग-अलग टॉक्सिटी होती है, यानी कि इसमें अलग-अलग प्रकार के जहरीले पदार्थ भी होते हैं। हेवी मेटल्स जैसे कि लेड हैं, कैडमियम हैं, तो ये सारे कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जिनको सोलार फोटोवोल्टिक मॉड्यूल्स में इनका इस्तेमाल होता है और अलग-अलग एसिडिक कंडीशन में इसकी लीचिंग होती है। लीचिंग यानी कि ये एनवायरनमेंट के साथ मिक्स हो जाते हैं। लेड और कैडमियम जो है वो हमारे देश के कितने सारे शहरों में पानी में हमें देखने को मिले हैं, हमारी फूड चेन का ये पार्ट बन रहे हैं और इससे बहुत सारी खतरनाक बीमारियां भी हमारे देश के लोगों को हो रही है। इसी के साथ साथ कुछ ऐसे पॉलीमेरिक एनकैप्सुलेंट लेयर्स जो हैं जो सोलर फोटोवोल्टिक मॉड्यूल्स में यूज़ किए जाते हैं, अगर हम इनको जलाते हैं तो ये सल्फर डाइऑक्साइड और कुछ वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को रिलीज करते हैं जो हमारे एनवायरनमेंट को, ओजोन लेयर को बहुत ज़्यादा डैमेज करते हैं।
स्टेप नंबर थ्री की बात करें तो we need to invest in research and development. Recycling technologies में और ज़्यादा आर एन डी की ज़रूरत है और इसके लिए हमें चाहिए बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट। रिसाइकलिंग जो है ये एक मल्टी स्टेप प्रोसेस है, इसमें तीन स्टेप हैं, एक तो डिसमेंटलिंग करना, डिसअसेंबली करना और एक्सट्रैक्शन करना। अब डिसमेंटलिंग जो है, चीज़ों को जब तोड़ा जाता है या फिर उनको डिसमेंटल किया जाता है तो ये मैनुअल प्रोसेस से भी होता है या फिर आप इसको ऑटोमेटिक भी कर सकते हैं, मशीन के माध्यम से भी कर सकते हैं और लोगों को भी इसमें बिठा सकते हैं, जो लोग जो हैं वो बैठकर चीज़ों को डिसमेंटल करें। फिर डिसेंबली जो है तो ये तीन तरीके से हो सकती है, या तो मैकेनिकल या मशीन के माध्यम से या लोग इसको करें, थर्मली या फिर हीट से कर सकते हैं या फिर केमिकली आप चीज़ों को डिसमेंटल कर सकते हैं। We need to find new ways जो हायर एफिशिएंट तरीके से और कम से कम एनवायरनमेंट फुटप्रिंट वाले नए तरीके हमें ढूंढने पड़ेंगे जिससे हम इन सारे प्रोडक्ट्स को अच्छी तरीके से रिसाइकल कर सकें। इसको लेकर हम क्या कर सकते हैं कि ग्लोबल रिसाइकलिंग फर्म्स हैं, ऐसी कंपनीज जो रिसाइकलिंग में एक मास्टर ही है, उनकी एक महारत है, तो ऐसी कंपनीज को हम छोटी बड़ी कंपनीज जो हमारे देश की हैं उनके साथ टाई अप कर सकते हैं, एक ब्रिज क्रिएट कर सकते हैं जिससे हमारे देश की कंपनीज जो हैं वो इन बड़ी कंपनीज से रिसाइकलिंग करने की जो राइट और एफिशिएंट प्रोसेस है वो सीख सके। इसी के साथ साथ जब आप रिसाइकलिंग करते हैं तो बहुत सारा रॉ मटेरियल भी क्रिएट होता है, तो अगर अच्छी तरीके से आपने रिसाइकलिंग की प्रोसेस को फॉलो किया है तो गुड क्वालिटी का रॉ मटेरियल जो है वो यूज़ मीन्स आपको मिलेगा और यही रॉ मटेरियल जो है इसका फिर से इस्तेमाल जो है वो हम नए प्रोडक्ट्स बनाने के लिए कर सकते हैं। Moving on to step number four, recycling ecosystem का सबसे बड़ा हर्डल जो है वो है फाइनेंस। अब we have to find some innovative ways, कुछ नए तरीके ढूंढने पड़ेंगे जिससे हम waste management में फाइनेंस को प्रोवाइड कर सके। इसके लिए सरकार कुछ स्टेप उठा सकती है, जैसे कि सरकार जो है ये सरकारी बैंक्स और प्राइवेट बैंक्स को ये कह सकती हैं कि अगर कोई कंपनी आपके लिए आपके पास लोन लेने के लिए आती है और अगर ये कंपनी रिन्यूएबल एनर्जी के वेस्ट प्रोडक्ट्स को रिसाइकल करने की कंपनी है तो आप उनको कम से कम इंटरेस्ट वाली लोन जो है वो प्रोवाइड करवाइए। इससे क्या होगा, बहुत सारी नई कंपनीज जो हैं उसकी भी स्थापना हो सकती है। इसी के साथ साथ एक नई मार्केट भी जनरेट की जा सकती है। सरकार कुछ ऐसे रूल्स एंड रेगुलेशंस बना सकती हैं कि अगर आप रिन्यूएबल एनर्जी के साथ जुड़े हुए कुछ प्रोडक्ट्स बना रहे हैं या फिर अगर आप कोई नए गैजेट्स बना रहे हैं तो आपको मैंडेटरली कुछ ऐसे रिसाइकल्ड प्रोडक्ट्स जो हैं इनका ही इस्तेमाल करना पड़ेगा। इसका परसेंटेज जो है वो सरकार तय कर सकती है और धीरे धीरे जैसे ये इंडस्ट्री ग्रो होने लगे तो परसेंटेज को भी हम इंक्रीज कर सकते हैं। लेट्स से स्टार्टिंग में टेन परसेंट हो सकता है तो कुछ सालों के बाद इसको फोर्टी या फिर फिफ्टी परसेंट भी किया जा सकता है।
Step number five, very important चीज़ जिसके बारे में बहुत कम ध्यान दिया गया है, दैट इज़ जो प्रोडक्ट्स हैं उनकी डिज़ाइन और उनकी क्वालिटी को और ज़्यादा इम्प्रूव किया जा सके। जो टॉक्सिक मेटल्स जैसे कैडमियम है या फिर लेड है, तो इनके कुछ सब्सटीट्यूट्स यानी कि इनको क्या रिप्लेस करके कुछ दूसरे अच्छे प्रोडक्ट्स के साथ नए प्रोडक्ट्स को बनाया जा सकता है, ऐसे रॉ मटेरियल को रिप्लेस करके नई डिज़ाइन नए प्रोडक्ट्स को बनाने की कोशिश जो है ये भी हमें करनी चाहिए। Last but not the least, step number six ये है कि सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों को बहुत ही strict stringent quality control standards तय करने पड़ेंगे। और जो सब स्टैंडर्ड कंपोनेंट्स हैं, ऐसे कुछ कंपोनेंट्स होते हैं जिनका जानबूझकर कंपनी इस्तेमाल करती है ताकि कुछ समय के बाद वो प्रोडक्ट जो है वो ख़राब हो जाता है और ये इररिप्लेसेबल होता है, तो फाइनली आपको नया फ़ोन खरीदना पड़ता है। आईफोन के ऊपर ऐसा कुछ इल्ज़ाम लगा था यूरोप के कुछ देशों में कि जानबूझकर उन्होंने कुछ ऐसे कंपोनेंट्स यूज़ किए थे कि एक डेढ़ साल के बाद आपका फ़ोन जो है वो बिगड़ जाता है, फिर वो रिपेयर नहीं हो सकता और फिर आपको नया फ़ोन खरीदना पड़ता है। तो इस प्रकार की जो टैक्टिक्स हैं ये बहुत सारी कंपनीज यूज़ करती हैं। तो सरकार को ये मेक श्योर करना पड़ेगा कि सब स्टैंडर्ड कंपोनेंट्स जो हैं इनका हम इस्तेमाल ना करें, अच्छी क्वालिटी के कंपोनेंट्स और रिसाइकल हो सके ऐसे कंपोनेंट्स का इस्तेमाल जो है वो कंपनीज करें। अब ये सारे छः स्टेप्स अगर हम फॉलो कर लेंगे तो इसके बहुत सारे बेनिफिट्स भी हैं। सबसे पहला बेनिफिट तो हमें मिलेगा वो होगा एनवायरमेंटल या फिर सब्सटेंशियल सब सस्टेनेबिलिटी, यानी कि एनवायरमेंटली फ्रेंडली प्रोडक्ट्स हम बना पाएंगे और सस्टेनेबल तरीके से चीज़ों को हम आगे ले जा पाएंगे। दूसरी चीज़, यहाँ पर क्वालिटी एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ भी जनरेट होगी। बहुत सारी जॉब्स जो हैं वो ख़त्म हो जाएगी और बहुत नई जॉब्स जो हैं वो जनरेट होगी। लेकिन रिसाइकलिंग और waste management, खास करके electronic waste management और रिसाइकलिंग जो है वो एक ऐसा क्षेत्र है जो बहुत सारी अच्छी क्वालिटी की जॉब्स जनरेट कर पाएगा। और इसी के साथ साथ हमारे देश में ज़्यादातर ये रिसाइकलिंग जो है ये एक इनफॉर्मल क्षेत्र में होता है, इनफॉर्मल तरीके से किया जाता है, तो ये इसका थोड़ा फॉर्मलाइजेशन भी हो जाएगा और इसमें काम करने वाले लोग जो हैं उनको सोशियो इकोनॉमिक बेनिफिट भी मिलेगा और उनकी ओवरऑल क्वालिटी ऑफ लाइफ जो है ये भी अच्छी हम क्रिएट कर सकते हैं। तो आई होप आज की इस डिस्कशन से आपको पता चल गया होगा कि कौन से ऐसे छः स्टेप्स हैं जिनको उठाकर हम ewaste को अच्छी तरीके से मैनेज कर सकते हैं। एंड I am sure आपको ये भी पता चल गया है कि ewaste management जो है ये इम्पोर्टेंट क्यों है। जस्ट लुक अराउंड यू, कितने सारे इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स जो हैं वो हमारे इर्द गिर्द हमें हर रोज़ देखने को मिलते हैं। And that's everything from my side. Please do check out my motivational podcast Curiously Forever. What do you think about this video? Your opinion matters a lot. Please stick your review in the comment section and please don't forget to subscribe to both my channels. One is Education and one is Curiously Forever. Please share this lecture with other people. Hit the like button. I'll see you soon with one more interesting topic. Till then, dosto, enjoy your studies, stay curious, keep learning. Jai Hind.